तो जी जय राम जी की, कैसे हैं आप सब? और वेलकम. तो क्या करूँ इस वीडियो में मैं आप सबका, बस ये है कि ये वीडियो मैं बनाना नहीं चाहती थी। मेरा मन था कि मैं, मेरे को ये वीडियो बनाना ही ना पड़े। मैंने दो तीन दिन हो गए, बाकी यूट्यूबर्स बहुत आए, बोल के गए, कुछ कुछ बोला किसी ने किसी ने कुछ बोला, लेकिन मन जो है ना, मन क्या होता है कि हर एक चीज़ को ना स्वीकारता नहीं है जल्दी से। तो मेरे पास कमेंट्स भी आ रहे थे आप लोगों के, कल भी कमेंट आया था और परसों भी आया था, उससे लास्ट डे भी आया था, जब ये न्यूज़ आई ना तब भी मेरे पास कमेंट आए थे कि दीदी ऐसे ऐसे सपना के साथ ऐसा हो गया, स्नैपी गर्ल्स उनका चैनल है, उनके साथ ऐसे कुछ हो गया और भगवान कैसे कुछ कर सकते हैं ऐसे। और उनकी बात भी सही भी थी यार, बच्चे दो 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 छोटी छोटी बच्चियाँ, उनके साथ ऐसे कोई कैसे, ऐसे कैसे हो सकता है? इंसान मानने को तैयार नहीं होता, इंसानी दिमाग, मेरा दिमाग खुद का मानने को तैयार नहीं है, मैं मेरी बात बता रही हूँ यहाँ पे। तो <clears throat> मेरे पास कमेंट्स आए थे कि दीदी आप कुछ क्यों नहीं बोल रहे। देखिए पहली बात तो कि इस टाइप की कोई कोई न्यूज़ होती है ना, आप मेरे चैनल पे कहीं पर भी उठा के देख लेना, मैं नहीं बोलती, क्योंकि मेरे को किसी की खुशी में जैसे वो होता है ना कि अच्छा लग रहा है खुशी में कुछ बोल दिया, लेकिन कोई दुख होता है ना तो मेरे को विश्वास नहीं होता उस चीज़ का, मेरा मन नहीं मानता उस चीज़ को। मेरा मन जो है ना वो एक होप लेके बैठा रहता है, पता नहीं क्यों मेरी आदत है या फिर आप लोगों में से भी किसी की है तो बताना कि मेरा मन है ना, ये दो तीन दिन हो गए ये बात पूरे यूट्यूब पर इधर उधर सब जगह फैली हुई है, मेरे को कमेंट सेक्शन में भी ये बात आई है और मेरे को पता भी है क्योंकि मैं उनको देखती भी हूँ और मेरे वीडियोज़ उनके सजेशन में चलते हैं, मेरे चैनल पर उनका नाम है। तो मेरे को पता है ये मेरा माइंड जो है ना, ये मेरा माइंड जो है ना, ये मतलब इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा था। ये कह रहा था नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता, ये अफवाह है, ऐसा कैसे कर सकता है भगवान, मेरा दिल नहीं मान रहा। और अभी भी मेरा मन नहीं मांग रहा, पता है क्यों? एक मेरे दिमाग में यही बात आ रही है, जब तक मन में एक आस है मेरे कि जब तक वो खुद ऑफिशियली आकर कुछ ना बोले ना, जब तक मुझे आस है। यूट्यूब पर क्या है, यूट्यूब पर ऐसे फेक न्यूज़ आती रहती हैं, पता नहीं कौन क्या बोलता रहता है, कुछ कोई कुछ कोई कुछ ऐसे बोलते रहते हैं। तो मेरे को एक अंदर एक होप सी मेरे अभी भी बनी हुई है। और देखो चाहे कोई कुछ भी कहे, चाहे कोई कुछ भी कहे, लेकिन मेरे जैसा जो इंसान होता है ना, मतलब मेरा, मेरे पाप, मैंने आज एक वीडियो और भी था उसमें भी शायद ये बात मैंने जिक्र किया था, मेरे दिमाग में यही बात चल रही थी। मेरे पापा की डेथ हुई थी 98 में और <clears throat> मैं काफ़ी बड़ी हो गई थी ना, कॉलेज गोइंग थी, तब तक मुझे विश्वास नहीं था कि मेरे पापा की डेथ हो चुकी। मेरे को पता है क्या होता था मेरे दिमाग में कि मैं सपना देख रही हूँ, कोई आएगा मुझे जगाएगा और ये सपना टूटेगा और मैं इस बुरे सपने से निकल जाऊँगी और सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, पहले के जैसा सब सही हो जाएगा। मेरे दिमाग में ये बात चलती रहती थी। तो मन मानने को तैयार नहीं है। मन जो है ना वो अभी भी ऐसे कर रहा है कि नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। और मैं आप लोगों से भी एक ही चीज़ कहूँगी कि देखो, जो भी बातें हो रही है ना, भगवान जानता है जो है सच, मुझे तो नहीं पता सच क्या है, और मेरे ख्याल से आप सबको भी नहीं पता। जो यूट्यूब पर बातें फैली हुई है वही सब आपको पता है। तो देखिए, अब हमारे मन में पॉजिटिविटी इतनी होनी चाहिए। मैं तो ये कहती हूँ कि आप सब दुआएं इतनी करो कि कई बार क्या होता है ना, आंखों देखा और कानों सुना भी गलत हो जाता है। आंखों से हम देख लेते हैं और कानों से हम सुन लेते हैं, वो चीज़ भी कई बार गलत हो जाती है। तो मैं आप लोगों से एक चीज़ कहूँगी, आज अब तक मेरा अकेली का मन ये कह रहा था कि नहीं, ये अफवाह है, अफवाह है, अफवाह है, और बाद में सब सही हो जाएगा, भगवान इतना बुरा कैसे कर सकता। वो दो छोटी छोटी बच्चियाँ, ऊपर से सपना, शायद कोई आया है, एक मिनट रुकना। हाँ, तो मैं क्या कर रही थी, सपना तो मन एकदम पता वो होता है ना कि एक अलग सी फीलिंग आती है कि यार इतना गलत, इतना, इतनी बड़ी ट्रेजेडी, एक माँ, वो माँ बाप, सबसे बड़ी बात वो माँ बाप भी जिन्होंने छोटे छोटे से वो अपने एक माँ बाप के तरीके से अगर हम देखते हैं, आज अपने भी बच्चे हैं तो छोटे छोटे बच्चों को पाल करके जब इंसान यहाँ इस लेवल तक लेकर आता है, फिर इतनी बड़ी ट्रेजेडी उसके साथ हो जाती है ना, तो मन दुखी होता है। तो ये सारी चीज़ें दिमाग में घूम रही थी और फिर ऐसा हो रहा था कि नहीं, भगवान इतना बुरा नहीं कर सकते। और मन जो है ना वो अभी भी कह रहा था कि नहीं, ये अफवाह है, अफवाह है। और अब भी जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ ना, जब भी मेरे मन में एक होप है कि क्या पता ये अफवाह ही है, मतलब भगवान ना ऐसा कुछ करे कि अचानक से वो आए, वो वीडियो बनाएं दोनों पति पत्नी साथ में, और सबके मुंह बंद हो जाएं और ये अफवाह हो जाए। और मतलब क्या मेरे दिमाग में एक चीज़ और आ रही है कि क्या पता एक्सीडेंट हुआ हो, लेकिन एक्सीडेंटल केस में क्या पता उनके हाथ में कोई ज़्यादा ज़्यादा बड़ी इंजरी हो जाए, पैर में हो जाए, चाहे कोई कितनी बड़ी तकलीफ़ हो जाए, ऐसी न्यूज़ के साथ वो आ जाए, लेकिन वो एक बार आ जाए, वो होप है, ठीक है। तो मैं आप लोगों से जो कमेंट्स आए थे कल उनसे भी यही कहूँगी, और बाकी मेरे व्यूवर्स हैं उनसे भी यही कहूँगी कि कई बार आंखों देखा और कानों सुना भी गलत हो सकता है। तो आप लोग इस चीज़ के लिए सिर्फ और सिर्फ मतलब दुआओं में इतना असर होता है, आपने देखा होगा आरती के लिए दुआओं में इतना असर होता है। और दुआएं तो ऐसी होती हैं कि चाहे कितना कुछ भी हो जाए उस चीज़ को सही कर सकती हैं। तो आप एक होप रखो, एक आस रखो, और उस होप और उस आस के साथ दुआएं करो कि भगवान वो दोनों अपने चैनल पर आएँ और एक साथ वीडियो बनाएं, और उस परिवार में इतनी बुरी घटना सोच भी नहीं सकते, भगवान करे कि ऐसा हुआ ही ना हो कुछ। तो इसीलिए मैंने ये वीडियो नहीं बनाया था अब तक, और मेरा मन भी नहीं था इस वीडियो में इस बारे में कुछ बोलने का। लेकिन ये होता है ना कि यूट्यूब पर हैं दोनों ही तरीके की बातें निकलती हैं कि सारे यूट्यूब पर सबने अपनी अपनी राय दी, आपने क्यों नहीं दी? तो मैंने देखो, मैंने मेरे दिमाग में ये बातें थी, सारी बातें मैंने आप लोगों के सामने क्लियर की हैं कि मेरा मन अभी भी मानने को तैयार नहीं है कि उनके साथ ऐसी कोई ट्रेजिडी हुई है, भगवान उनके साथ ऐसी ट्रेजिडी नहीं कर सकता, मुझे भगवान पर ट्रस्ट है। मैं अभी भी यही चीज़ कह रही हूँ कि भगवान करे कि वो ऐसा कुछ हो, वो एक आस है, वो होप है, वो अभी भी है। जब तक वो सामने नहीं आते, उनके खुद के मुंह से ऐसी बात ना सुन लें, तब तक आस नहीं है टूटेगी। और ऐसे आस टूटनी भी नहीं चाहिए। मैं तो आप सबको यही कहूँगी कि टूटनी भी नहीं चाहिए, ठीक है। तो जी भगवान उन दोनों की लाइफ खुश रखे और उन दोनों को दोबारा एक बार हम सबके सामने लेकर आए। इसी आस के साथ मैं इस वीडियो का एंड करूँगी और आप लोगों से दुआएं चाहूँगी कमेंट बॉक्स में कि आप ज़्यादा से ज़्यादा दुआ देना और अपने मन से भी दुआएं करना, चाहे आप कमेंट में जिनको लिखना नहीं आता ना, मन से दुआ करना कि उनकी लाइफ बेटर रहे, बहुत अच्छी रहे, बेस्ट रहे और उनकी लंबी उम्र की दुआ करना। बाकी तो भगवान जानता है, लेकिन अपने मन में तो अभी भी यही है कि हाँ वो सही हैं, शायद तक उनका कोई एक्सीडेंट वगैरह हुआ है, कोई बड़ी इंजरी हुई है जिसके कारण वो नहीं आ रहे। तो यही होप आप रखना, क्या पता हम सब की होप सही हो जाए, है ना, और वो सही होके सामने आए, है ना। उस परिवार, उन बच्चियों की, उस एक पत्नी की, उस माँ की, उस बूढ़े पिता की, उस बहन की, सबकी बारी जो है ना भगवान सुने, ठीक है। तो आप अभी भी दुआ करना बस।